हलो दोस्तों वैलकम बैक ऑन स्टेडी सेक्टर दोस्तों नई एनरजी नई नॉटिपेकिशन और नई अपडेट के साथ हम हाजिर हैं फिर से आपके लिए एक धंबाक किदार वीडियो लेकर दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आये हैं सेलेरी की छुक छुक वाली रेल गा हम आपको बताते हैं कि आखिर एलाइसी असिस्टेंट का पेस्किल कितना होता है दोस्तों एलाइसी असिस्टेंट का पेस्किल 14,435 से 40,080 रुपए तक का होता है स्क्रीन पर आपको इसकी पूरी डिटेल्स नजार आ रही होगी तो बिना वक्त गवाय इसका बेसिक पे आ आलाउंस ओर बैनिफेट्स की आपार्पवरं एल्बी अशिस्टेंट बेसिक पे एलाइसी असिस्टेंट विल एंजोर वेरियस ब्रॉल्कु आलाइसी असि संथे परक्स य nenhuma अफार असिस्टेंट आउन령 सेंट परूरी एंजरच्व सब्सकिल का उन्न के अबर्स ऑस्टें उस आखर्डिंग को उनका हाउस रेटन ऑलाउंसेंस मिलता है नेक्स उनको मिलता है सिटी कमपेंज इन्टरी ऑलाउंसेंस यानि की सी सिय सी सी एड्स टेपेंड ऑन जॉप लोकेशन जॉप लोकेशन क्या है यह उसके बेसिक पेका चार तीन और जीरो नहीं भी मिल सकता पर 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 संट उनको दे मिलता है नेक्स्ट भी हैव लंज अलांजन में गी मील कुपन विल भी अप्रोक्समेटली थाइट थाउजन पर मंथ एस क्लास सीची की जो लोग जहां पर पॉइंट किये जाते हैं उन्हें थाइट थाउजन का अलांजन्स मिलता है साथ ही उन्हें इंशॉरेंस अलांजन्स भी मिलते हैं उनमें वीकल अलांजन्स एक्सिदेंट इंश्वरेंस वगरा भी उनको साथ में मिलते हैं तो नाव हम बात करते हैं LIC Assistant की जॉब प्रोफाइल की तो Assistant are responsible to perform various duty of clerical staff including cashier, single window operator, customer service, executive EDC यानि कि आपका काम महाँ पे staff, handle करना, cashier, single window operator भी आप महाँ पे हो सकते हैं तो the main role of assistant is manage to cash counter आपका जो main role होता है वहाँ cash counter पे होता है processing करना, उनको distribute करना, files को सही करके arrange करना by the assistant manager LSA assistant must also perform back office work वो back office work भे करते हैं, account related works, recovery as per work जो उनको sign किया गया है, जिस काम के लिए वो तो नहीं करना ही होता है साथ ही वो लोग responsible होते हैं, जो भी उन्होंने insurance किये हैं उनके reviews के लिए, और required to manage sale documents and other documents related policies, claims, settlements, accounts, etc. ये सारा काम उनका होता ही है The assistant have to handle online offline transaction उनको online offline दोनों transactions को handle करना होता है साथ ही, once appointment as assistant shall be approved for the period of six months for the date of appointment which can be exchanged for the one year Friends, LIC assistant के promotion के हम बात करें तो LIC assistant are also transferred to other department depending upon internal requirements as well as the interest of the employee LIC assistant का transfer उस department में या किसी भी other department में तब होता है जब वहाँ पे internal requirement होती है उस इंसान की या फिर उसके पद की तो उसका promotion वहाँ कर दिया जाता है Employee get promotion based on their year और experience and performance आप अगर अच्छा काम करेंगे, अगर आप अच्छे से वहाँ पे अपने responsibilities को पूरा करेंगे आपका experience अच्छा होगा, आपकी performance अच्छी होगी तो आपको promotion भी बहुत जल्दी मिल जाएगा Employee may also give departmental examination as get promoted to higher post अगर आप higher post quickly पाना चाहते हैं तो आप departmental exams देकर भी higher post पा सकते हैं that we are provided with all the necessary information regarding LIC assistance salary 2019 और job description, role, responsibilities, promotion, career जो भी था हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है तो प्रेंट्स अगर आपको इस वीडियो पसंद आया है तो प्लीज प्लीज इसे जरूर लाइक खीजेगा साथ ही हमें comment करके जरूर बताएं कि आप किस post पे salary के बारे में या किसी भी वीडियो के बारे में जाना चाहते हैं हम आपकी help जरूर करेंगे मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई notification, नई energy, नई updates के जाथ तब तक के लिए बाई बाई